नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल MP बेसिक इन्फो पर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इंसान का मन दो तरह से काम करता है एक चेतन मन conscious mind के रूप में और दूसरा अवचेतन मन सब conscious mind के रूप में चेतन मन का कार्यद तर्क वितर्क का होता है और वह हमारे शरीर की पाँच इंद्रियों के रूप में होता है चेतनमन तभी काम करता है जब हम जागरित अवस्था में हो जबकि अवचेतनमन नींद की अवस्था में भी काम करता है अवचेतनमन एक मिट्टी की तरह होता है आप इसमें जो भी बिज डालेंगे वह उसे स्वीकार कर लेगा अप चाहे बिज अच्छा हो या बुरा अर्थात जिस भी चीज के बारे में आप सोचते हैं और विश्वास करते हैं चाहे वह अच्छी हो या बुरी आपका अवचेतनमन उसे सुविकार कर लेगा और वही चीजें आप तक पहुँचाएगा आपका अवचेतन मन आपके दिये गए आदेशों को ग्रहन करता है जो आपके विश्वासों और सच माने गए सुझावों पर आधारित होते हैं दोस्तों जो कुछ भी आपको लाइफ में चाहिए या फिर कुछ बनना है तो आपको वर्तमान में उसे महसूस करना होगा और अपने अवचेतन मन को बताना होगा कि आपको वह चीज चाहिए या फिर आप वह बनना चाहते हैं तो निश्चित ही वह चीज आप पालेंगे और आप वह बन जाएंगे जो आप चाहते हैं आप चाहे वह चीज अच्छी हो या बुरी इससे आपके अवचेतन मन को कोई फर्क नहीं पड़ता है वह तो सिर्फ आपके आदेशों का पालन करता है अवचेतन मन और स्वास्थ दोस्तों हमारे अवचेतन मन में इतनी शक्ती है कि वह बड़ी سے बड़ी बीमारी का इलाज भी स्वता कर देता है अगर हम हमारी शरीर की किसी बीमारी को लेकर मन में यह धारणा रखते हैं कि मेरी यह बीमारी तो बढ़ रही है तो आप यह मान कर चलिए कि कुछ ही दिनों में आपकी बीमारी और अधिक बढ़ जाएगी क्योंकि आपने अपने अवचेतन मन को यह संकेत दिया है कि आपकी बीमारी बढ़े वही यदि आप अपनी किसी बीमारी के बारे में यह धारणा रखते हैं और विश्वास करते हैं कि मैं तेजी से स्वस्थ हो रहा हूँ, मेरी बीमारी दूर हो रही है, तो यकीन मानिये आप जल्दी ठीक हो जाएंगे दोस्तों, हमारे शरीर का स्वस्थ होना या ना होना हमारे मन पर निर्भर करता है हम अपने विश्वास से अपने अवचेतन मन के द्वारा किसी भी बीमारी का इलाज कर सकते हैं उदाहरण के तौर पर यदि कोई व्यक्ति कहता है कि उसे टिमोधी ग्रास से अलर्जी है तो आप सम्मोहित अवस्था में उसकी नाक के सामने एक खाली गिलाश या नकली फूल रखकर उसे बता दे कि यह टिमोधी ग्रास है वह तुरंद अलर्जी के लक्षण प्रकट करने लगेगा इससे निशकर्ष निकलता है कि रोग का कारण मन में होता है उपचार की प्रक्रिया भी मन में ही घटित हो सकती है अब जेतन मन और शराब आज के समय में देखा जाए तो ज्यादातर लोग आदतन शराबी बन गए हैं उनका शराबी बनने का कारण भी वे स्वयम ही है क्योंकि उन्होंने बार-बार अपने मन को यह एहसास दिलाया है कि शराब से उसे शांती मिलती है उसकी टेंशन दूर होती है इसके अलावा शराब की और भागने का एक कारण यह भी है कि वह अपने मन में इस प्रकार की छवय बना लेता जिससे वह शराब पिने की और अग्रिसर होता है जैसे वह शराब का पैक बना रहा है वह दोस्तों के साथ शराब को एंजॉय कर रहा है आदि आपके भीतर अवजेतनमन में असीम शक्ती के भंडार और उपचारक शक्ती है इससे इसी समय परिचित हो जाए यदि आप शराबी है तो इसे स्वीकार करे मुद्दे से न कतराए कई लोग शराबी इसलिए बन रहे हैं क्योंकि वे इसे मानने से ही इनकार कर देते हैं अगर शराबी इस आदत से छुटकारा पाना चाहता है तो सबसे पहले उसे अपने मन को फिर से कंडीशन करना होगा अपनी पुरानी मान्यताओं को बदलना होगा उसे हमेशा पॉजिटिव और अच्छे विचार ही अपने मन में रखने होंगे अपने अवचेतन मन को यह बताना होगा कि अब वह सरब छोड़ रहा है और गरीब होना हमारे मन पर निर्भर करता है अगर हम यह मानते हैं कि मैं कभी अमीर नहीं बन सकता या फिर पैसे के बारे में हम गलत धारणा रखते हैं तो हम कभी अमीर नहीं बन पाएंगे दौलत मन्द बनने के लिए हमेशा दौलत पाने की भावना रखे दौलत की भावना दौलत उत्पन्न करती है सफल होने की भावना सफलता उत्पन्न करती है इसे हर समय मन में रखे अवचेतन मन किसी बैंक की तरह है एक तरह का सर्वव्यापी बैंक आप इसमें जो भी जमा करते हैं या जिसकी भी छाप छोड़ते हैं ये उसे बढ़ा देता है, चाहे यह अच्छा हो या बुरा। अवचेतन मन आपको चक्रवरिद्धि ब्याज भी देता है। हर सुबह जब आप जागे, तो सम्रिद्धी, सफलता, दौलत और शान्ती के बारे में सोचें। हमेशा अच्छी और सफलता पाने वाली चीजों को महसूस करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके अवचेतन मन में यह संदेश जाएगा कि आपको दौलत और सफलता चाहिए, यकीनन आपको वह चीजे प्राप्त होने लग जाएगी। वैवाहिक समस्याओं में अवचेतन मन का इस्तिमाल, अगर आपको एक ऐसा जीवन साथी चाहिए, जो हर प्रकार से श्रेष्ट हो, संसकारवान हो, तथा गुणी हो, तो आपको इस प्रकार की कल्पना अपने मन में करनी होगी। आपको किस प्रकार का जीवन साथी चाहिए, उसके बारे सोचे और यह महसूस करे कि वैसा जीवन साथी आपको मिल चुका है। ऐसा कभी न सोचे कि मैं तो किसी भी लाइक नहीं हूँ, शायद ही मुझे कोई अच्छा जीवन साथी मिले, तो इस बात की पूरी संभावना है क आपको कभी भी अच्छा जीवन साथी नहीं मिल पाएगा। उटते, बैठते और सोते समय हमेशा वह कलपना अपने मन में करे कि आपको ऐसा जीवन साथी चाहिए। अगर आप ऐसा रोज करते हैं और इस पर विश्वास करते हैं और महसूस करते हैं तो यकीन मानिए आपक पहले से ही विवाहित है और आपके वैवाहिक जीवन में कोई समस्या है तो उस समस्या को न बढ़ाए और किसी दुसरे व्यक्ति से इसके बारे में चर्चाना करें हमेशा अपने पती या पत्नी की प्रशंसा करें और उसके अच्छे गुणों पर अपना ध्यान केंद्रित करें हमेशा मन में यह सोचे कि मेरा पती या पत्नी अच्छी है वह मेरी मेरा बहुत खयाल रखती है और हमारा रिष्टा काफी अच्छा चल रहा है अगर आप इस प्रकार की बातें अपने मन से करते हैं तो कभी भी आपके वैवाहिक जीवन में कोई समस्या नहीं आएगी अवचेतन मन और मार्ग दर्शन अगर आप अपने जीवन में किसी समस्या से ग्रसित है और आपको इसका समाधान चाहिए लेकिन यह आपको मिल नहीं रहा है तो आप अपने अवचेतन मन के द्वारा मार्ग दर्शन प्राप्त कर सकते हैं लेकिन यह मार्ग दर्शन आपको तब ही मिलेगा जब आप तनाव मुक्त और खुश रहेंगे सोने से पहले अपने मन को बता दे कि आपको अमुक समस्या का समाधान चाहिए और यह विश्वास करे कि जल्दी ही आपका अवचेतन मन आपको इसका समाधान सुझा देगा कुछ समय में या फिर कुछ दिन में आप देखेंगे कि अचानक आपके मस्तिष्क में उस समस्या का समाधान आपको मिल जाता है और आप खुश हो जाते हैं दोस्तों हमारे अवचेतन मन के द्वारा हम हर समस्या का समाधान प्राप्त कर सकते हैं अवचेतन और नीद का छमक्तार हम एक दिन में आठ घंटे की नीद लेते हैं, जो हमारी एक तिहाई जिंदगी के बराबर होता है, हमारी फिजिकल बॉडी सोते समय आराम करती है, पर फिर भी अवचेतन मन और उसके टार्गेटेड ओर्गेंस रात भर काम करते हैं, रात को ह हमारा अवचेतन मन बहुत जल्दी किसी भी बीमारी को ठीक करता है, क्योंकि हमारे चेतन मन उस समय कोई भी रोक टोक नहीं करता, सुबह से लेकर रात तक आपका चेतन मन रोज के कामों में लगा रहता है, और एक सर्वे के हिसाब से हम एक दिन में अलग-अलग विचारों को सोचते हैं, और यहीं बहुत सारे emotions को पैदा करता है, और जब आप प्रार्थना करते हैं, तो आप अपने greater intelligence को connect करते हैं, और यहीं आप सोते समय करते हैं, इसलिए प्रार्थना एक नींद की तरह है, जो आपके जीवन में बहुत अच्छा होता है, हमारी ये बात याद चेतनमन में तयार होना शुरू हो जाएंगे, और आप सफलता की सीड़ी चड़ेंगे, अब चेतनमन की शक्तियों से हम अपनी जिंदकी में अपने perfect life partner को भी आकरशित कर सकते हैं, दोस्तों वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सबस्क्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें